जय श्री Krishna दोस्तों। दोस्तों, इस समय हम में से ज्यादातर लोगों को लग रहा है मानो जिंदगी थम गई हो, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है क्या करें और क्या ना करें, टाइम चुभने को आ रहा है। तो आज आपको मैं एक रशियन कहानी सुनाऊंगा। ये कहानी लिखी है एंथन चौकेव नामक एक रूसी लेखक ने। इस कहानी में दो दोस्तों में एक शर्त लगती है। एक दोस्त वकील है और दूसरा बैंकर यानी बैंक में काम करता है। बैंकर बहुत ही अमीर है। शर्त के मुताबिक वकील को पंद्रह साल जेल में रहना है। वो ऐसा करता भी है, परंतु पंद्रह साल बाद बैंकर का ईमान डगमगा जाता है। पैसे देने की बजाय वो वकील को ही जान से मारने का प्लान बनाता है। ये कहानी मुझे बहुत अच्छी लगी तो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इस लॉकडाउन की स्थिति में अगर आप खुद को दुखी महसूस कर रहे हो तो आपको कुछ सुख तो मिलेगा ही, और हम अंत में गीता ज्ञान तो लेंगे ही। इस समय ही नहीं बल्कि आप ये भी जानोगे हर समय हम लोग खुश क्यों नहीं रह पाते। आप ये जान लीजिए, आज मैं आपको खुशी का एक बहुत बड़ा राज बताने जा रहा हूँ। और हाँ, अगर आप इस चैनल में पहली बार प्रवेश कर रहे हो तो घंटी बजा दो चैनल को सब्सक्राइब करके। तो सीधा आते हैं कहानी पर। पतझड़ की रात थी और एक बैंकर बहुत ही चिंतित अपने कमरे में इधर से उधर घूम रहा था और उस रात के विषय में सोच रहा था जब पंद्रह वर्ष पूर्व उसके घर पर एक पार्टी चल रही थी। उस पार्टी में बहुत सारे विषयों पर चर्चा चल रही थी और तभी मृत्युदंड या आजीवन कारावास क्या बेहतर है, इस विषय पर चर्चा आरंभ हुई और ज्यादातर लोगों ने मृत्युदंड को गलत माना, क्योंकि मृत्युदंड देने का अधिकार किसी को नहीं। वह जीवन जो आप किसी को दे नहीं सकते उसे छीनने का अधिकार किसी को कैसे हो सकता है। कुछ लोगों का ये भी मानना था मृत्युदंड को हमेशा के लिए समाप्त कर आजीवन कारावास में ही बदल देना चाहिए, परंतु अमीर बैंकर का मानना था मृत्युदंड अधिक मानवीय है, आजीवन कारावास में तो तिल तिल कर मरना है। दोनों ही सजा आपसे जीवन छीन लेती है तो मृत्युदंड ही बेहतर है, क्योंकि मृत्युदंड आपसे तुरंत ही जीवन छीन लेती है। इस पार्टी में एक वकील थे जो कि पच्चीस साल के थे। उनसे जब उनकी राय पूछी गई तो उन्होंने कहा मृत्युदंड और आजीवन कारावास दोनों ही अमानवीय है और अगर मुझे चुनने के लिए कहा जाए तो मैं आजीवन कारावास ही चुनूंगा, क्योंकि इसमें आप जीवित तो हैं। बैंकर इस बात पर नाराज हो गया और बोला कि पांच साल भी वो कारावास में नहीं रह सकता, चाहे उसे कितने भी पैसे मिले। वकील बोला वह पंद्रह वर्ष भी कारावास में रह सकता है। बैंकर बोला ठीक है, वह दो मिलियन डॉलर उसे देगा अगर वह कारावास में जीवन बिताने को तैयार हो जाए। बैंकर जिसके पास बेहद पैसे थे ने वकील को एक बार फिर समझाने की कोशिश की कि चंद पैसों के लिए वह अपनी जिंदगी के बेहतरीन साल कारावास में ना बिताए, क्योंकि ये विचार उसे जिंदगी भर जीने नहीं देगा कि वह आजाद रह सकता था, पर उसने स्वयं को बंदी बना लिया। इस समय वह बैंकर ये सब सोचकर कमरे में घूम रहा था।
और सोच रहा था, इन सब का क्या लाभ हुआ। वकील ने केवल पैसे के लिए स्वयं को कैद कर लिया और अब बैंकर को पैसे देने होंगे। उस रात पार्टी समाप्त होने पर यही तय हुआ था कि वकील बैंकर की निगरानी में उसके बगीचे के पास बने कमरे में रहेगा, जिससे वह कभी बाहर नहीं आएगा। उसे किसी मनुष्य को देखने, किसी की आवाज सुनने की अनुमति नहीं होगी और ना ही न्यूज़पेपर या लेटर उसे मिलेंगे। एक खिड़की के द्वारा वकील जरूरत की चीजें जैसे वाइन, किताबें, खाना आदि मांग सकता था। वकील एकांत में बातें कर सकता था। ये एग्रीमेंट 14 नवंबर 1870 से 14 नवंबर 1885 रात 12 बजे तक चलना था और इस बीच कभी भी अगर लॉयर कुछ क्षण के लिए भी बाहर आ जाता है तो इस एग्रीमेंट के अनुसार बैंकर कुछ भी देने के लिए बाध्य नहीं होगा। शुरू के दिनों में वकील के कमरे में पियानो बजने की दिन रात आवाज आती थी। वह तंबाकू या वाइन नहीं माँगता था क्योंकि ये इच्छा को जगाती है और यह सब एक कैदी को भी नहीं दिया जाता, उसे भी नहीं मिला। पहले काल में वह कॉमेडी, रोमांटिक स्टोरीज और बेहद लाइट मूड वाली किताबें पढ़ता। फिर दूसरे काल में उसने केवल क्लासिक पढ़ना शुरू किया और पियानो की आवाज भी पहले से कम आने लगी। पांचवें साल से पियानो की आवाज फिर से आने लगी और उसने वाइन मांगी। फिर उसके बाद उसने बुक्स मंगवानी बंद कर दी। वह रात भर बैठकर कुछ लिखता रहता और सुबह उसे फाड़ कर फेंक देता। उसके रोने की आवाज भी कभी-कभी आती। छह साल बीत जाने के बाद उसने अलग-अलग भाषा सीखना शुरू किया और फिलॉसफी और हिस्ट्री की किताबें पढ़ना शुरू किया। इन किताबों को पढ़ने में उसकी रुचि ऐसी जागी कि अगले चार सालों में उसने करीब 600 किताबें पढ़ डाली। फिर बैंकर को एक नोट मिला जिसमें लिखा था कि वो ये नोट छह अलग-अलग भाषाओं में लिख रहा है और वो चाहता है कि इसे माहिरों से पढ़ाया जाए। अगर इसमें एक भी गलती ना निकले तो गार्डन में एक हवाई फायर करवाया जाए। ये हवाई फायर एक संकेत होगा कि वकील की कोशिश बेकार नहीं गई। वकील की ये इच्छा पूरी की गई। दसवें साल में उसने केवल एक ही धार्मिक किताब को पढ़ा। बैंकर हैरान था कि इतनी छोटी सी किताब पढ़ने में इतना समय कैसे लग सकता है। आखिर के सालों में उसने बहुत सी किताबें पढ़ी और आज बैंकर सोच रहा था कि कल 12 बजे कारावास खत्म हो जाएगा और उसे वकील को दो मिलियन डॉलर देने होंगे। अब एक और समस्या थी। बैंकर जो कि 15 साल पहले एक बहुत अमीर आदमी था, उसके पास अब कुछ भी नहीं बचा था। वह जुए और शराब में अपना सब कुछ गवा चुका था और आज वह एक बेहद लाचार और सामान्य जीवन जीने वाला इंसान था। बैंकर खुद को कोसने लगा कि कल वकील छूट जाएगा, काश वकील मर जाए तो उसको पैसे नहीं देने पड़ेंगे। और इसके उलट अगर वकील नहीं मरता है तो बैंकर की यह सबसे बड़ी हार होगी। बैंकर हर क्षण देखेगा कैसे वकील बैंकर के पैसों से ऐशो आराम का जीवन व्यतीत कर रहा है। यह जीवन का एक सत्य है, मनुष्य अपने दुखों से कम दुखी होता है, दूसरों के सुखों से अधिक दुखी होता है। ऐसे ही विचार बैंकर के मन में चल रहे थे और रात के तीन बज गए। बाहर वर्षा हो रही थी, चौकीदार भी शायद कहीं सोने चले गया। हवा की साए साए में कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। बैंकर ने सोचा, अगर मुझे अपना आने वाला जीवन सुंदर बनाना है तो वकील को मरना ही होगा। वह ओवरकोट पहनकर बिना कोई आवाज किए उस कमरे में चाबी लेकर बाहर निकला जो पिछले पंद्रह वर्षों से बंद था। रात बहुत गहरी थी। माचिस जलाकर उसने उस कमरे की बंद की हुई सील को देखा जो कि टूटी नहीं थी। बैंकर ने कमरे की खिड़की से झांक कर देखा, उस कमरे में एक मोमबत्ती जल रही थी और चारों तरफ किताबें बिखरी हुई थीं। पांच मिनट तक वकील बिना हिले बैठा रहा। शायद पंद्रह साल की जेल ने उसे ऐसा ही सिखा दिया था। बैंकर के दरवाजा खटखटाने पर कोई भी आहट ना पाकर बैंकर ने दरवाजा खोला तो बैंकर ने सोचा वकील खुशी के मारे बाहर की ओर चला जाएगा, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। बैंकर अब अंदर आ गया। वहां उसने देखा वकील की दाढ़ी व सिर के बाल बहुत लंबे हो चुके थे और वह केवल हड्डियों का ढांचा रह गया था। टेबल पर एक कागज पड़ा था। बैंकर ने सोचा कि यह सारी रात पैसों के सपने देख रहा होगा और उन्हें कैसे खर्च करना है इसके बारे में लिखता रहा होगा। बैंकर के मन में अब विचार आया, एक कमजोर से आदमी को मारना बेहद आसान होगा, उसे सिरहाने से मुंह दबाकर मार दूंगा। फिर बैंकर ने सोचा, चलो पहले पेपर पढ़ लूं, उस पर लिखा क्या है। और जो लिखा था उसको पढ़कर बैंकर को अपनी गंदी सोच और खुद से घृणा ही हुई होगी। कागज पर लिखा था, कल बारह बजे उसे आजादी मिल जाएगी, वह दुनिया में सबसे मिलने के लिए स्वतंत्र हो जाएगा। लेकिन इस कमरे को छोड़कर सूरज की रोशनी देखने से पहले वह बैंकर से कुछ कहना चाहता है। भगवान के सामने वह अपनी आजादी, सेहत, वह सब चीजें जो किताबों में अनमोल बताई गई हैं, वह उन्हें तुच्छ मानता है। पंद्रह साल में उसने किताबों में पृथ्वी पर बिताई गई हर चीज के बारे में पढ़ा, चाहे उसने कुछ भी देखा नहीं, लेकिन किताबों के माध्यम से उसने शराब की गंध, बादलों की सुंदरता, फूलों की महक, खूबसूरत औरतों के प्यार को कविता के द्वारा महसूस किया। इन किताबों के द्वारा उसने पहाड़ की चोटी पर खड़े होकर सूर्य उदय को भी देखा और समुद्र की लहरों में डूबते सूरज को भी देखा। उसने लहरों की आवाज सुनी, पक्षियों की चहचहाहट भी सुनी। इन किताबों का सारा ज्ञान उसके दिमाग में समा गया है और वह जीवन के सत्य को जान गया है। दुनिया की हर माया, विजडम यानी बुद्धिमत्ता को केवल मृग तृष्णा मानता है। वह जान गया है आज तुम स्वयं को बहुत समझदार मानते हो, पर यह सब मृग तृष्णा है। अब यहाँ मृग तृष्णा का अर्थ भी जान लेते हैं। मृग तृष्णा का अर्थ है हिरन की प्यास। असल में हिरन के खुद के शरीर से एक सुगंध आती है और हिरन पूरी उम्र खोजता रहता है ये सुगंध कहाँ से आ रही है? जबकि प्यास के लिए हिरन को बाहर खोजने की आवश्यकता नहीं है, सब उसी के भीतर है। मृग तृष्णा संकेत है, हिरन पूरी जिंदगी ऐसी प्यास के पीछे भागता रहता है जो उसी के पास है। चलिए अब कहानी आगे सुनते हैं। वकील ने बताना आरंभ किया, मृत्यु सब उससे छीन लेगी। तुम सबने असत्य को सत्य मान लिया है और करूपता को सुंदरता मान लिया है। तुम सब पागल हो, मैं तुम्हें समझाना ही नहीं चाहता। मुझे मिलियन डॉलर नहीं चाहिए जिससे मैंने सोचा था कि मैं दुनिया की हर खुशी खरीद लूंगा, क्योंकि आज मैं इन्हें बेहद तुच्छ मानता हूँ। मैं ये एग्रीमेंट पाँच मिनट पहले तोड़कर बाहर निकल जाना चाहता हूँ। यह पढ़कर बैंकर ने वकील के माथे को चूमा और बाहर निकल गया। बैंकर को स्वयं से घृणा हो रही थी, उसकी आंखों में आंसू थे और इस पेपर को बैंकर ने अपनी अलमारी में सुरक्षित रख लिया। इसके बाद इसकी कभी कोई चर्चा हुई ही नहीं। दोस्तों, श्रीमद् भगवद गीता के दूसरे अध्याय के छियासठवें श्लोक में श्री Krishna बताते हैं, जो व्यक्ति परमात्मा में मन नहीं लगाता उसको शांति नहीं मिलती, और जिसको शांति नहीं मिलती उसको सुख भी नहीं मिलता। ध्यान दीजिए दो शब्द, शांति और सुख पर। सुख बाहरी चीजों में मिल सकता है। मुझे गर्मी लग रही है, मैंने पंखा चलाया, ये सुख तो हो सकता है, परंतु पंखा चलने से मेरे मन को शांति मिल जाए ये जरूरी नहीं। शांति मन के अंदर जाने से, मन को नियंत्रण करने पर ही मिलेगी। जैसे कहानी में वकील को पहले लगा सच्चा सुख पैसों में है, परंतु जीती हुई शर्त हार गया जब उसे आभास हुआ शांति और सुख में शांति ज्यादा जरूरी है, और शांति उसको अपने भीतर जाकर ही मिली। इस समय अगर हम बाहर नहीं जा सकते तो ये समय है मन के भीतर जाने का। बाहर सुख हो सकता है, शांति तो भीतर ही मिलेगी, परंतु समस्या यही है हम सुख और शांति में अंतर ही नहीं कर पाते। नया मोबाइल खरीदते हैं, सोचते हैं अब देखना बहुत सुख देगा, पर सुख तब तक नहीं मिलेगा जब तक अंदर शांत ना हो। इसलिए सुख के पीछे मत भागो, शांति पाली, इससे बड़ा सुख हो ही नहीं सकता। आशा करता हूँ इस कठिन परिस्थिति में आपको इस गीता ज्ञान से एक राह दिखाई पड़ी होगी। मेडिटेशन कीजिए, स्वस्थ रहिए और वीडियो को हर उस व्यक्ति के साथ शेयर करना ना भूलें जिसको आप शांत देखना चाहते हो। Hare Krishna.